साथियों, आज ये निर्ण लिया गया है कि राज्यों के पास वैक्सिनेशन से जुड़ा जो 25 प्रतिशत काम था उसकी जिम्मेदारी भी भारत सरकार उठाएगी। ये व्यवस्ता आने वाले दो सप्ता में लागू की जाएगी। इन दो सप्ता में केंद्रव और राज्य सरकारे मिलकर नई गैडलेंज के अनुसार आवशक तैयारी कर लेगी। संयोग है कि दो सप्ता बात 21 जून को ही अंतर राश्य योग दिवस भी है। 21 जून सोमवार से देश के हर राज में अठारा वर्षे उपर की उम्र के सभी नागरिकों के लिए भारत सरकार राज्यों को मुप्त वैक्सिन मोहया कराएगी। वैक्सिन निर्माताओं से कुल वैक्सिन उत्पादन का 75 प्रतिशत हिस्सा भारत सरकार खुद ही खरिद कर राज्य सरकारों को मुप्त देगी। यानि देश की किसी भी राज्य सरकार को वैक्सिन पर कुछ भी खर्च नहीं करना होगा। अब तक देश के करोडों लोगों को मुप्त वैक्सिन मिली हैं। अब 18 वर्ष की आउ के लोग भी इसमें जुड जाएंगे। सभी देश वाच्चों के लिए भारत सरकार ही मुप्त वैक्सिन उपलब्द करवाएगी। साथियों, आज ये निर्न लिया गया है कि राज्यों के पास वैक्सिनेशन से जुड़ा जो 25 प्रतिशत काम था, उसकी जिम्मेदारी भी भारत सरकार उठाएगी। ये व्यवस्ता आने वाले दो सप्ता में लागू की जाएगी। इन दो सप्ता में केंद्रव और राज्य सरकारे मिलकर नई गाइड्लेंज के अनुसार आवश्यक तैयारी कर लेगी। संयोग है कि दो सप्ता बाद 21 जून को ही अंतरराश्य योग दिवस भी है। 21 जून सोमवार से देश के हर राज में अठारा वर्षे उपर की उम्र के सभी नागरिकों के लिए भारत सरकार राज्यों को मुप्त वैक्सिन मोहया कराएगी। वैक्सिन निर्माताओं से कुल वैक्सिन उत्पादन का 75 प्रतिशत हिस्सा भारत सरकार खुद ही खरिद कर राज्य सरकारों को मुप्त देगी। यानि देश की किसी भी राज्य सरकार को वैक्सिन पर कुछ भी खर्च नहीं करना होगा। अब तक देश के करोडों लोगों को मुप्त वैक्सिन मिली हैं। अब 18 वर्ष की आउ के लोग भी इसमें जुड जाएंगे। सभी देश वाच्चों के लिए भारत सरकार ही मुप्त वैक्सिन उपलब्द करवाएगी।